Hi everyone, welcome to CA Raman Luthra classes. Uh, myself Vaibhav Oberoi, you must be aware. Last class में मैंने आप लोगों के साथ जो है सिलेबस डिस्कस किया था economics का, जो आपके SEBI और IFSCA एग्जाम में आता है। और फिर मैंने आपको ना कुछ 20 प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करवाए थे, लेकिन ऑनेस्टली वो क्वेश्चंस करवाने के बाद ना मुझे मज़ा नहीं आया यार कि मतलब इतना सारा कोर्स और 20 क्वेश्चन में, या मैं 200 भी करा दूं तो वो, वो फील नहीं आई। तो इसीलिए मैंने सोचा कि क्यों ना यार कैंडिडेट्स के लिए टॉपिक वाइज क्वेश्चंस अलग से बनाए जाएं। तो बस अब लोगों, आप लोगों के लिए मैं जो है एक प्रॉपर सीरीज लेकर आऊँगा जो CA Raman Luthra classes पे डलेंगी, जिसमें मैं टॉपिक वाइज, जैसे आज का आप टॉपिक देख ही सकते हैं demand and supply आपके सामने है, जिसके मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ज़्यादा नहीं करवाऊंगा, ठीक है, क्योंकि मेरे करवाने और आपके करने में ना ज़मीन आसमान का फ़र्क है। मैं करवा दूं और आप ना करो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है जी। तो मैं मात्र 20 क्वेश्चन हर टॉपिक से करवाऊंगा, ठीक है, सो that आप लोगों को आइडिया लग सके कि अच्छा ऐसे टाइप के क्वेश्चंस आने हैं, अच्छा इनके आंसर्स ऐसे करने होते हैं, विद इन टाइम फ्रेम ऐसा करना होता है, एक्सेट्रा, ठीक है। तो चलो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। हाँ, एक और चीज़ आप लोगों के लिए कि भैया ये जो डाउट सेशंस हैं वो हमारे थर्ड ऑफ जून से स्टार्ट हो रहे हैं, जिसका शेड्यूल मैं अभी आपको थोड़ी देर में, अ, बताने वाला हूँ। ये लास्ट क्लास में जो है, लास्ट वीडियो में हमने जो है ये SEBI और IFSCA का दोनों का economics का सिलेबस, जिसमें मैंने आपको क्लियरली मेंशन करा था कि economics की वेटेज SEBI के एग्जाम में ज़्यादा है एज कंपेयर टू IFSCA, ठीक है। और ये हमारा शेड्यूल है, ठीक है। 3 जून से हमारी जो है, थर्ड ऑफ जून से हमारी लाइव डाउट सेशन स्टार्ट होने वाले हैं। आपको टॉपिक वाइज या फिर आपको जो कंसेप्ट क्लासेस होंगी वो आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में मिलेंगी और लाइव सेशन जो होंगे वो डाउट के होंगे। तो अगर आप किसी भी कोर्स के लिए एनरोल करना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं W W W dot C A Raman Luthra classes dot com, या फिर आप लोग एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं एज you wish. अच्छा, एक और खुशखबरी की बात मैं आप लोगों को दे दूं, क्योंकि आज आप लोगों का मंथ एंड है, तो आप लोगों के लिए जो है ना एक ऑफर भी चल रहा है। और वो ऑफर क्या है? वो ऑफर है कि अगर आप SEBI या IFSCA का कोई भी कोर्स में एनरोल करना चाहते हैं हमारे साथ, तो आपको कूपन कोड डालना है M O N T H month E N D, without any gap, without any space, all caps, ठीक है। तो मंथ एंड आपको डालना है। इस पे मिलेगा क्या आपको? 35% का डिस्काउंट। और अगर कोई कैंडिडेट दोनों कोर्स के लिए हमारे से ही एनरोल करवाना चाहता है, हमें ही बेसिकली अपॉइंट करना चाहता है कि सर आप ही हमारी जो है नैया पार लगाइए, तो इसमें आप लोगों के लिए मंथ एंड कॉम्बो no space all caps, ये डालना है और आपको 40% का डिस्काउंट मिलेगा। ठीक है, तो डू चेक दैट आउट। चलो तो हम स्टार्ट करते हैं हमारे क्वेश्चन आंसर का सिलसिला। आप लोगों को ड्रिल पता है भैया, मैं क्वेश्चन रीड करूंगा या आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन आएगा, आपने पॉज करना है, अपने आंसर नोट कर लेना है और फिर वेरीफाई कर लेना है। ठीक है, चलो। अच्छा, एक और बात कि आप लोग अगर हमारे साथ ज्वाइन करना चाहते हो तो आप लोगों को कुछ हमारे अंदर क्रेडिबिलिटी दिखनी चाहिए ना, तो हमारी क्रेडिबिलिटी ना हमारे सिलेक्टेड कैंडिडेट्स देते हैं। जैसे IFSCA में ये हमारे कैंडिडेट्स सिलेक्ट हुए, उसके अलावा PFRDA में ये हमारे कैंडिडेट सिलेक्ट हुए, उसके अलावा हमारे SEBI में ये सारे कैंडिडेट सिलेक्ट हुए। तो आई होप आप लोगों को हमारी क्रेडिबिलिटी इनके थ्रू पता चल रही है। प्लस इनकी सक्सेस स्टोरी भी हमने जो है अपने चैनल पे डाल रखी है, जो रमन सर ने खुद जो है इनसे प्रॉपर कन्वर्सेशन करी है, सो दैट आप लोगों को प्रॉपर गाइडेंस मिले। तो एक बार वो वीडियो भी चेकआउट कर लेना। चलो तो क्वेश्चंस का सिलसिला स्टार्ट करते हुए, in the case where Pepsi and Coke are substitutes, ये जो आज का टॉपिक है वो टोटली demand and supply और उनकी इलास्टिसिटी से रिलेटेड है। ठीक है, आ, कुछ आगे पीछे नहीं है क्योंकि टॉपिक वाइज मैं करवाना चाहता हूं आप लोगों की तैयारी। तो in the case where Pepsi and Coke are substitutes, what will be the effect of rise in the price of Coke on the demand for Pepsi? As we are well aware of the fact कि जब भी, अ, सब्सटी-, अ, हमारा सब्सटीट्यूट गुड कौन सा होता है which can be used in uh, in replacement of the other, जो दूसरे के बदले यूज कर सकते हैं। तो पेप्सी और कोक सब्सटीट्यूट है। तो अगर वो बोल रहा है what will be the rise in price of Coke on the demand of Pepsi, तो यहाँ पर प्राइस पे किसकी बात कर रहा है, कोक की, और demand पे किसकी बात कर रहा है, पेप्सी की। ठीक है, तो वो कह रहा है कोक का प्राइस बढ़ गया और वो दोनों सब्सटीट्यूट है, तो पेप्सी की demand कहां जाएगी भाई? तो हमें पता है कि सब्सटीट्यूट गुड्स में एक के प्राइस और दूसरे की demand में एक डायरेक्ट रिलेशन होता है, क्योंकि कोक का प्राइस बढ़ गया तो लोगों के लिए पेप्सी चीपर होगी and they will shift towards Pepsi, और पेप्सी की demand ओवरऑल बढ़ जाएगी। तो आंसर हो जाएगा rise in demand of Pepsi. Answer हो जाएगा आपका rise in demand of Pepsi. ठीक है, तो ये चीजें आपको, ये कंसेप्ट्स अगर आपके स्ट्रांग नहीं होंगे तो इन क्वेश्चंस में हमेशा उलझोगे, जो मर्जी पेपर दे लो उलझोगे। तो इसीलिए कंसेप्ट स्ट्रांग रखने बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Question number 2, when quantity demanded is totally unresponsive to change in price then demand curve is। अगर हमारी क्वांटिटी डिमांडेड अनरिस्पॉन्सिव है, अनरिस्पॉन्सिव का मतलब वो रिस्पॉन्ड ही नहीं कर रही प्राइस चेंज से, आईसीयू में बैठी हुई है, वेंटिलेटर पे बैठी है, ऐसा समझो, ठीक है जी। तो वो बोलते हैं ना कोमा में चला गया, रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है हमारा पेशेंट, तो ऐसे ही हमारी demand जो है वो कोमा में चली गई है, वो प्राइस चेंज होने पे रिस्पॉन्ड नहीं कर रही है। तो ऐसे में हमारी demand को क्या कहेंगे या हमारा demand कर्व कैसा होगा from elasticity point of view. Elasticity हमें पता है कि whenever there is change in price it causes an effect on the demand and demand also changes, ठीक है। बट वो कितने से चेंज हो रही है, कितनी डिग्री से, वो स्टडी करता है इलास्टिसिटी। अब हमें यहाँ पर प्राइस चेंज दिया हुआ है, चेंज इन प्राइस हुआ है, इंक्रीज हुआ, डिक्रीज हुआ, that does not matter here, but demand नहीं हिल रही है अपनी जगह से, इट्स टोटली अनरिस्पॉन्सिव। तो इसको हम बोलते हैं परफेक्टली इन इलास्टिक। हम इसको क्या बोलते हैं? परफेक्टली इन इलास्टिक, कि भैया इलास्टिसिटी नहीं है हमारी demand में, प्राइस जितना मर्जी चेंज कर लो ऊपर नीचे, हमारी demand नहीं हिलेगी, जो नॉर्मली हमें मोनोपोली टाइप में देखने को मिलता है। जब मैं मार्केट के क्वेश्चन कराऊंगा उसमें भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो हमारी जब demand टोटली अनरिस्पॉन्सिव हो तो हम उसको बोलते हैं perfectly inelastic. Question number 3, for which product income elasticity of demand will be negative. अच्छा, हमारे यहाँ पर, अ, इनकम इलास्टिसिटी भी हम पढ़ते हैं इस कंसेप्ट में। इनकम इलास्टिसिटी का मतलब क्या होता है कि demand किस हद तक चेंज हो रही है जब इनकम चेंज हो रही है, demand किस हद तक चेंज हो रही है जब इनकम चेंज हो रही है। तो for which product income elasticity of demand will be negative. तो यहां पर हमें जो है इनकम इलास्टिसिटी ऑफ demand बताना है। अच्छा, नेगेटिव कब होगी? नेगेटिव कब होगी? जब वो इंफीरियर गुड है। नॉर्मली हमने देखा है नॉर्मल गुड में जब इनकम बढ़ती है तो नॉर्मल गुड की demand बढ़ती है, लेकिन इंफीरियर गुड की demand कम होती है। तो इसका मतलब है उसके केस में नेगेटिव होगा। तो यहां पर इंफीरियर गुड कौन सा है? Use cloth, white bread, salt, rice, cricket bat. पढ़ने पे तो हमें यूज क्लोथ्स ही लग रहे हैं, क्योंकि जब बंदे की इनकम बढ़ेगी he will shift towards new clothes and will decrease the demand of used clothes. तो यूज्ड क्लोथ्स यहाँ पर एक इंफीरियर गुड है और इंफीरियर गुड की हमेशा इनकम इलास्टिसिटी जो है वो नेगेटिव रहती है, नॉर्मल गुड की हमेशा पॉजिटिव रहती है। What is the impact of price and income elasticity on inferior good? अब वो कह रहा है कि प्राइस इलास्टिसिटी और इनकम इलास्टिसिटी का इफेक्ट बताइए ऑन इंफीरियर गुड। तो बेसिकली यहां पर वो हमसे इनका, अब देखो इनकम इलास्टिसिटी तो हमने देख ही लिया नेगेटिव होता है, तो इनकम इलास्टिसिटी में एक यहाँ नेगेटिव दिया हुआ है, एक यहाँ नेगेटिव दिया हुआ है और एक यहाँ नेगेटिव दिया हुआ है। तो ए बी डी में से हमारा आंसर होगा, दैट इज फॉर श्योर।
और प्राइस और गुड्स में कैसा रिलेशन होता है? उनमें भी नेगेटिव रिलेशन होता है, ठीक है, अनलेस एंड अनटिल वो किसी एक्सेप्शन में आ रहा हो, जो लॉ ऑफ demand के एक्सेप्शन होते हैं, गिफन गुड, नेसेसिटी या फिर आपके, अ, लग्जरी गुड्स एक्सेट्रा। तो अगर उस कैटेगरी में नहीं गिर रहा, यहाँ पर तो कुछ नहीं बोला, इंफीरियर गुड एक्सेप्शन में नहीं आता लॉ ऑफ demand के, तो हम उसको नॉर्मल गुड ही मानेंगे। सो बेसिकली हमारा प्राइस और इनकम दोनों का आंसर क्या हो गया? नेगेटिव, क्योंकि inferior good law of demand के एक्सेप्शन में नहीं आता। तो दैट मीन्स प्राइस और इंफीरियर गुड में भी नेगेटिव रिलेशन है और इनकम और इंफीरियर गुड में भी नेगेटिव रिलेशन है, तो आंसर हो गया नेगेटिव एंड नेगेटिव। अगला आता है the doctor advise consumer not to drink milk. तो डॉक्टर ने एडवाइस करा मिल्क नहीं पीना भाई, लैक्टोज इंटॉलरेंट होगा, कुछ होगा। As other things remain constant, demand of milk for that consumer will. तो बेसिकली यहाँ पर, तो बेसिकली हमारे अगले क्वेश्चन में डॉक्टर ने एडवाइस करा कंज्यूमर को कि भैया उसको मिल्क पीना छोड़ देना चाहिए। As other things remains constant, the demand of milk for that consumer will. तो अब बेसिकली अब उसकी demand क्या होगी? देखो प्राइस तो चेंज हुआ नहीं, हमने देखा है demand एक प्राइस से चेंज होती है, एक अदर फैक्टर से चेंज होती है। अब अदर फैक्टर्स में इसका आ गया प्रेफरेंस, ठीक है। जब भी प्राइस से चेंज हो demand तो मूवमेंट अलोंग demand कब होता है, लेकिन जब भी अदर फैक्टर्स की वजह से हो, ठीक है, अब प्राइस वही है, पहले demand इतनी कर रहा था तो demand का भी आ रहा था, अब प्राइस वही है लेकिन demand कम करेगा, प्रेफरेंस कम होगी, भाई डॉक्टर ने कम मना कर दिया, ठीक है, अब इतनी demand करेगा तो उसका demand का कहाँ शिफ्ट हो रहा है? लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो रहा है। कहाँ शिफ्ट हो रहा है? लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा leftward shift in demand curve. Answer हो जाएगा leftward shift in demand curve. Next question, अब ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन है और आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी आएगा, ठीक है। तो calculate the elasticity of demand with price elasticity formula. तो आपको इलास्टिसिटी ऑफ demand निकालनी है प्राइस इलास्टिसिटी फॉर्मूला से। प्राइस 10 था तो क्वांटिटी डिमांडेड 20, तो ये हो जाता है P1 और ये हो जाता है Q1। जब प्राइस हो गया 5, P2, क्वांटिटी होगी 30, ऑब्वियसली प्राइस गिरेगा तो क्वांटिटी बढ़ेगी डिमांडेड। तो अगर मैं अब फॉर्मूला लगाऊं यहाँ पर, हमारा EP का या ED का फॉर्मूला होता है, अगर मैं प्रोपोर्शनेट मेथड लगा लेता हूँ, Q2 minus Q1 upon P2 minus P1 into P1 upon Q1।
तो Q2 is 30, Q1 is 20, P2 is 5 and P1 is 10 into 10 upon 20. This and this gets cancelled. 30 minus 20 is 10, 5 और ये हो गया minus 5 into 2. तो ये हो गया 10 upon minus 10. तो आंसर शुड बी 1. जहां पर हम माइनस को इग्नोर करते हैं तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा E is equals to 1. आंसर हो जाएगा E is equals to 1, क्योंकि उसमें, अ, जो है प्राइस में आपका 50% डिक्रीज हुआ और उसमें 50% इंक्रीज हुआ। Moving on to next question, that is contraction of demand is a result of. हमारे demand में कॉन्ट्रैक्शन, देखो कॉन्ट्रैक्शन का मतलब क्या होता है? कॉन्ट्रैक्शन का मतलब होता है ये आपका demand कर्व है, प्राइस पहले ये था, demand इतनी थी, this is price, this is quantity demanded. अब प्राइस बढ़ गया, demand कम हो गई, तो आप पॉइंट ए से पॉइंट बी की तरफ चले जाते हो demand कर्व पे। इसको बोलते हैं कॉन्ट्रैक्शन। इसको क्या बोलते हैं? कॉन्ट्रैक्शन। अगर मैं यहां पर बात करूं कॉन्ट्रैक्शन किस वजह से हो रहा है, प्राइस गिरने की वजह से हो रहा है अपना ही कमोडिटी का, तो इन सॉरी प्राइस बढ़ने की वजह से हो रहा है अपने ही कमोडिटी का, तो increase in price of goods itself, increase in price of goods itself, क्योंकि बाकी सारे तो अदर फैक्टर्स है ना, ये तो है अपने ही फैक्टर। तो मैंने क्या अभी पीछे, अ, पिछले क्वेश्चन में भी समझाया, जब अपने ही प्राइस से आपकी demand चेंज हो रही हो तो उसी पे मूवमेंट होगी, कॉन्ट्रैक्शन या एक्सपेंशन। और दूसरे फैक्टर्स की वजह से हो रही हो अदर देन प्राइस, तो चेंज इन demand का, शिफ्ट इन demand का। In case of straight line demand curve meeting of two axis, price elasticity of demand curve at mid point is, basically वो आपका जो ज्योमेट्रिक मेथड है टू कैलकुलेट इलास्टिसिटी, जिसपे पांच पॉइंट होते हैं, A B C, C being mid point, D and E, तो डिफरेंट डिफरेंट इलास्टिसिटी होती है, ठीक है। और इसका फॉर्मूला क्या होता है, line segment below the point upon line segment above the point. तो इसका हो जाता है इन्फिनिटी, इस पे हो जाएगा ग्रेटर देन 1, इस पे हो जाता है इक्वल टू 1, इस पे हो जाता है लेस देन 1 और इस पे हो जाता है आपका 0। तो अगर वो मिड पॉइंट की हमसे पूछ रहा है, the demand curve, elasticity of demand curve at mid point is, तो मिड पॉइंट पे इसकी क्या इलास्टिसिटी होगी, 1 के बराबर। किसके बराबर होगी, 1 के, क्योंकि जितना लोअर, अ, सेगमेंट में है उतना ही अपर सेगमेंट में है, मिड पॉइंट है ना, इक्वल होगा, ठीक है। Moving on to question number 9, if the demand of a good is inelastic then how increase in price of that product will impact the total expenditure of consumer.
अगर demand of a good is inelastic, मतलब बेसिकली वो ये कह रहा है कि demand ज़्यादा हिलती नहीं है प्राइस चेंज होने से, इनइलास्टिक है, then how increase in price of product will impact the total expenditure of consumer. तो सपोज करो पहले प्राइस था 10, क्वांटिटी वो मंगवाता था 10, ठीक है, अब प्राइस हो गया 15, तो टोटल एक्सपेंडिचर क्या होता है, प्राइस इंटू क्वांटिटी, तो यहां पर 100 है, अब प्राइस हो गया 15, प्राइस बढ़ गया, क्वांटिटी डिमांडेड जो है वो इनइलास्टिक है, demand उसकी इनइलास्टिक है, इनइलास्टिक का मतलब परफेक्टली इनइलास्टिक नहीं है, मतलब कम होगी, तो इसको 9 कर लेते हैं, चलो फॉर द टाइम बीइंग हम 9 मान लेते हैं। तो अगर टोटल एक्सपेंडिचर की तरफ मैं देखूं इसको, तो 15 इंटू नाइन होता है 135, तो टोटल एक्सपेंडिचर क्या हो रहा है, इंक्रीज, क्या हो रहा है, इंक्रीज, तो आंसर हो जाएगा टोटल एक्सपेंडिचर विल इंक्रीज। ठीक है, ये एक कंसेप्ट होता है, अ, इलास्टिसिटी एंड टोटल एक्सपेंडिचर का कंपैरिजन। अगला question, what is the shape of perfectly elastic demand curve. जो हमारी परफेक्टली इलास्टिक होता है जिसमें ईपी का आंसर इंफिनिटी होता है, तो उसमें आपका जो demand कर्व है वो ऐसा दिखता है कुछ, कि प्राइस चेंज ना होने पे भी demand चेंज हो रही हो, पहले Q1 थी, Q2, फिर Q3, या प्राइस बहुत स्लाइटली से चेंज होता है तो demand बहुत ज़्यादा चेंज हो जाती है। और इस शेप को हम क्या बोलते हैं, हॉरिजॉन्टल। क्या बोलते हैं, हॉरिजॉन्टल। अगर स्टैंडिंग शेप होती है तो वर्टिकल। ठीक है, question number 11, solve below numerical by arc elasticity में। अच्छा, आर्क इलास्टिसिटी में एजम्पशन होती है कि आपका जो demand का वो ऐसे कर्व जा रहा है आर्क के, तो वो दो पॉइंट्स पे, आर्क क्या होती है आपने पढ़ा होगा छोटी क्लास में, आर्क वो सर्कल के, अ, सरकमफ्रेंस पे दो पॉइंट्स को ज्वाइन करती हुई लाइन सेगमेंट इस आर्क, ठीक है, सॉरी वो लाइन सेगमेंट वो तो कॉर्ड होती है, ये आर्क होती है जो सर्कल का सरकमफ्रेंस होता है बिटवीन एनी टू पॉइंट्स। ठीक है, तो ये पॉइंट है, ये पॉइंट भी, इस पे अगर आपको इलास्टिसिटी पता लगानी है तो आर्क इलास्टिसिटी मेथड फॉलो होता है, जिसमें, अ, फॉर्मूला यूज होता है EP is equal to Q two minus Q one upon Q two plus Q one, P two minus P one upon P two plus P one. तो basically Q two minus Q one upon P two minus P one into P two plus P one upon Q two plus Q one. तो अगर हम यहाँ पर देखें प्राइस पी वन ये रहा, ये रहा पी टू, सॉरी ये माई बैड, यहाँ पर आएगा पी टू। क्वेश्चंस को खासकर ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर में क्वेश्चंस को पढ़ना अच्छे से बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्यू वन हो गया और ये हो गया क्यू टू, एक सौ बीस से दो सौ हुआ प्राइस, तीन सौ से दो सौ उसकी demand हो गई। तो अगर मैं सीधा करूं Q two minus Q one is दो सौ माइनस तीन सौ माइनस सौ, upon P two minus P one, P two minus P one is दो सौ माइनस एक सौ बीस, अस्सी, into P two plus P one, दो सौ प्लस एक सौ बीस, तीन सौ बीस, and Q two plus Q one, दो सौ प्लस तीन सौ, पाँच सौ। This and this gets cancel out and, uh, ये होता है एट फोर ज़ा थर्टी टू, तो आंसर आ गया minus four by five, minus four by five, minus four by five को जब हम सॉल्व करते हैं तो आ जाता है minus zero point eight, minus zero point eight. If price changes by 2% and supply changes by 4% then the supply is, अगर प्राइस हमारी 2% से चेंज होती है और supply हमारी 4% से चेंज होती है, देन ये यहाँ पर, अ, supply की बात कर रहा है कि वो supply कैसी है यहाँ पर बेसिकली, ठीक है। यहाँ पर उसने इलास्टिसिटी निकालने को नहीं बोला, उसने, उसने हमें नॉर्मली बोला है कि भैया ये बताओ अगर प्राइस 2% से चेंज हो रहा है और supply 4%, देखो स्टैटिक का मतलब होता है कि चेंज नहीं होना, चेंज तो हो रहा है, क्लियरली बोल रहा है वो। इन्फिनिटी मतलब इनफाइनाइटली तो नहीं चेंज हो रहा, इनडिटर्मिनेट मतलब निकाल नहीं सकते, इनइलास्टिक मतलब बहुत कम से चेंज हो रहा है, इलास्टिक मतलब जितने से प्राइस चेंज हो रहा है उतने से सब, उतने उससे ज़्यादा से supply चेंज हो रही है। तो प्राइस 2% से चेंज हो रहा है, supply 4% से, तो आंसर हो जाएगा आपका इलास्टिक, आंसर हो जाएगा आपका elastic. According to law of supply, which of the following statement is or are correct? Law of supply के अकॉर्डिंग जो बोलता है कि प्राइस और supply ऑफ अ कमोडिटी में एक डायरेक्ट रिलेशन होती है। प्राइस राइजेस supply राइजेस, क्योंकि प्रॉफिट मार्जिन बढ़ता है सप्लायर का। If price falls supply falls, तो इसमें से रिलेशन बताओ। As price of good X rises the quantity supply tends to increase, ये ट्रू है। अब कहीं, अ, बंदों की ना एक आदत होती है, पहली स्टेटमेंट बड़ी ट्रू है, आगे की पढ़ेंगे नहीं, टिक कर देंगे, मिल गई मिल गई मिल गई। नहीं नहीं नहीं, ये नहीं करना। जब भी आप ऐसे वाले ऑप्शन देख लोगे भैया वो कॉम्बिनेशन भी दे रहा है तो आगे पढ़नी पड़ेगी। अब देखो यहाँ पर मैं आपको एक बहुत अच्छी चीज़ बताता हूँ कि कैसे सॉल्व करना है। जब हमें पता चल गया हमारी ए वाली स्टेटमेंट करेक्ट है, तो या तो आंसर सिर्फ ए होगा या ये वाला ऑप्शन हो सकता है, ये या डी, उसके अलावा तो कोई हो ही नहीं सकता ना, क्योंकि बी इसके बाद सही होगी तो ए एंड बी का कोई ऑप्शन नहीं है। समझ रहे हैं आप बात के नहीं समझ रहे? तो ये हमारे लिए अब यहाँ पर क्या बन गया, वो केबीसी के 50-50 वाली लाइफ लाइन नहीं होती, वो बन गई। तो अगर हम तुक्का भी मार देते हैं इन केस, वैसे तो अलाउड मतलब एडवाइज होता है, एडवाइजेबल होता है कि मत मारो, लेकिन इन केस कि भैया मार भी देते हैं, ठीक है भाई फ्यूचर का सवाल है, थोड़ा बहुत जो है खेलना पड़ेगा हमें यहाँ पर। तो ऐसे में हमारा 50-50 में प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है आंसर सही आने। तो ए ठीक है, आप सी पढ़ लेते हैं सीधा, बाकी की पढ़ेंगे ही नहीं। Supply curve is upward sloping, जी हाँ बिल्कुल ठीक है ये भी, तो आंसर हो गया बोथ ए एंड सी।
Both A and C. Question number 14, when the quantity demanded is less than quantity supplied in the market, this is the condition of. जब भी क्वांटिटी डिमांडेड, ठीक है, जैसे सपोज करो ये आपका demand कर्व है, ये आपका supply कर्व। अब अगर मैं इस पॉइंट पे देखूं, इस प्राइस पे आपकी demand इतनी है लेकिन supply इतनी है भाई, ये क्यू डी क्वांटिटी डिमांडेड और ये क्यू एस, तो इस सिचुएशन को हम क्या बोलते हैं, एक्सेस supply या फिर deficient demand. Quantity demanded is less than quantity supplied, तो प्राइसेस टेंड टू फॉल। तो इसको हम बोलेंगे excess supply with current price below equilibrium price. नहीं, करंट प्राइस तो अबव इक्विलिब्रियम प्राइस है, तो आंसर हो जाएगा option number C, excess supply with current price above. जब भी इक्विलिब्रियम प्राइस से ऊपर प्राइस चल रहा होगा मार्केट में तो समझ जाना एक्सेस supply की सिचुएशन होगी, क्योंकि सप्लायर को प्रॉफिट ज्यादा दिख रहा है तो वो ज्यादा supply की कोशिश करेगा, कंज्यूमर के लिए प्राइस ज्यादा बढ़ गया तो वो कम करेगा demand. अगला question, in the free market economy, basically free market है, कोई ऐसा रिस्ट्रिक्शन नहीं है। When consumers increase their purchase of goods and the level of demand exceeds dash, then prices tend to rise. अच्छा, कौन सी सिचुएशन में हमारे प्राइसेस राइज करते हैं? ये demand, ये supply. अभी हमने देखा एक्सेस supply में तो प्राइसेस गिरते हैं, ऑपोजिट सिचुएशन होती है, ये इक्विलिब्रियम प्राइस आएगा यहाँ पर, प्रीवेलिंग प्राइस मार्केट में ये है जिसपे supply ये रही क्यू एस और demand ये रहा क्यू डी। अब वो कह रहा है the level of demand exceeds when the consumers increase their purchase of goods, तो demand बढ़ गई, या फिर सॉरी uh, इसमें जो है demand बढ़ गई है, सॉरी my bad, तो हमारा जो demand है वो राइटवर्ड शिफ्ट हो जाएगा, हमारा जो demand है वो राइटवर्ड शिफ्ट हो जाएगा। पहले ये demand थी, ये supply थी, price prevailing in the market ये था, अब demand ज़्यादा हो रही है, ठीक है जी, तो अब demand ज़्यादा होने से जो न्यू इक्विलिब्रियम है आप देख सकते हैं यहाँ पर, अगर पहले वाला ही प्राइस पे चले हम तो पहले वाले प्राइस पे आपकी supply इतनी है लेकिन demand इतनी है, ये क्यू एस है, ये क्यू डी है, तो यहाँ पर demand किससे ज़्यादा है, the level of demand exceeds supply, और इससे प्राइसेस ऊपर की तरफ जाएँगे और न्यू प्राइस यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो I guess ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन, demand और supply से ही तो प्राइस डिसाइड होता है। यहाँ पर अगर हमें कंसेप्ट भी ना पता हो तो हमें पता ही चल जाता वैसे भी। अगला, the elasticity of demand of durable goods in short run.
तो जितने भी अब ड्यूरेबल गुड्स कौन से होते हैं, हमारे ड्यूरेबल गुड्स होते हैं बेसिकली जो कि, अ, आपके वो वाले होते हैं जिनकी, अ, जो basically over and over use हो सकते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, ड्यूरेबल गुड्स। तो ड्यूरेबल गुड्स हमारे कौन से हो गए, जो बेसिकली जिनकी demand, जो basically over and over use हो सकते हैं, जैसे घर पे refrigerator, air conditioner, electrical appliances, ये ओवर एंड ओवर यूज होते हैं। ये तो नहीं होते ना कि एक बार यूज किए खत्म, उनकी ड्यूरेशन ज़्यादा होती है, इसलिए ड्यूरेबल गुड। तो ड्यूरेबल गुड्स की जो इलास्टिसिटी होती है इन शॉर्ट रन वो होती है ग्रेटर देन यूनिटी। क्या होती है वो? ग्रेटर देन यूनिटी, ठीक है, स्पेशली इन शॉर्ट रन, ठीक है। तो, अ, इसका रीजन क्या होता है? तो बेसिकली जब भी हमारे ड्यूरेबल गुड्स का प्राइस बढ़ता है तो हम, हमारा एक टेंडेंसी होती है कि भाई अभी इसकी demand कम कर दो अच्छी खासी। रीजन बीइंग क्योंकि ना अब ड्यूरेबल गुड्स नॉर्मली थोड़े, अ, महँगे भी आते हैं, तो ऐसे में जब भी उनकी प्राइस बढ़ेगा तो हमारा बजट हिलता है। तो शॉर्ट रन में हम कंपेरेटिव, लॉन्ग रन में क्या है हम फिर भी सेव कर करके खरीद लेंगे, शॉर्ट रन में हमारा जो है कंपेरेटिवली उसकी जो demand होती है वो इलास्टिक होती है कि हम जल्दी से उसकी demand गिरा देंगे, इसलिए आंसर हो गया greater than one. Greater than one means elastic. Question number 17, from the below goods for which good you can reduce the demand up to zero when the price of that good increases. तो कौन सा ऐसा गुड है from the below goods for which good you can reduce the demand up to zero, एकदम जीरो ही कर दोगे when the price of the good increases. तो ये हो जाएगा ऐसा गुड जो हमारी नेसेसिटी नहीं है, क्योंकि नेसेसिटी गुड की कभी भी demand आप जीरो नहीं कर सकते। अब पेट्रोल हमारा नेसेसिटी है, हम कम कर देंगे लेकिन जीरो नहीं कर पाएँगे। सॉल्ट नेसेसिटी है, क्लोथ्स नेसेसिटी है, फूड नेसेसिटी, लेकिन ब्रांडेड शूज हमारे नेसेसिटी नहीं है। ब्रांडेड शूज ऐसा नहीं है भैया बिना उनके भी तो गुजारा चलता ही है। तो आंसर हो गया branded shoes. You are a sales manager of pizza company and you have been informed that price elasticity of demand for most popular pizza is greater than 1. जो प्राइस इलास्टिसिटी है उसकी demand की, उसकी, उसकी जो demand आ रही है वो ग्रेटर देन 1 है। तो आप, अ, जो आपको अपना रेवेन्यू मैक्सिमाइज करना है या बढ़ाना है तो आप कैसे कर पाओगे? जब भी demand इलास्टिक हो तो अगर आप प्राइस बढ़ाओगे तो उसकी demand बहुत कम हो जाएगी, आपका रेवेन्यू बहुत गिर जाएगा। अगर यही इनइलास्टिक होती तो प्राइस बढ़ाने पे demand इतनी ना गिरती, ओवरऑल रेवेन्यू बढ़ता। लेकिन यहाँ पर demand इलास्टिक है तो आपको रेवेन्यू बढ़ाना है तो आपको अपने पिज्जा का प्राइस कम करना पड़ेगा, तब जाकर उसकी demand बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी और आपका सेल्स बहुत बढ़ेगी और इससे आपका रेवेन्यू बढ़ जाएगा। तो decrease the price of pizza, decrease the price of pizza.
Question number 19, if a 5% increase in the price of one good results in no change in the quantity demanded of another good, then we can conclude goods are. अगर एक गुड का प्राइस बढ़ गया 5% और उससे दूसरे गुड की demand पे कोई चेंज नहीं हुआ, no change in quantity demanded of other good, then we can conclude substitute नहीं, वहां तो डायरेक्ट होता है, कॉम्प्लीमेंट्री वहां तो इनवर्स रिलेशन होता है, गिफन रिलेशन तो उसमें भी होता है, इंडिपेंडेंट आंसर हो गया इंडिपेंडेंट, मतलब आपस में कोई रिलेशन नहीं है, आपस में उनका कोई रिलेशन नहीं है, क्योंकि अगर रिलेशन होता सब्सटीट्यूट के वे से या कॉम्प्लीमेंट्री के वे से या किसी भी वे से, तो एक के प्राइस चेंज होने पे दूसरे की demand 100% चेंज होती। Question number 20, the demand of Nike shoes is more price elastic than the demand for basketball shoes. तो नाइकी शूज की जो demand है वो ज्यादा इलास्टिक है as compare to basketball shoes की demand. The fact is best explained by the fact that basketball shoes are not available easily. Nike shoes are necessary goods. Nike shoes are substitute goods. Nike shoes has more complementary shoes compared to basketball shoes, और Nike shoes has more substitutes than basketball. देखो ये तो ऑब्वियस सी बात है, जिस गुड के ज्यादा सब्सटीट्यूट होंगे उसकी इलास्टिसिटी हमेशा ज्यादा होगी, क्योंकि हल्का प्राइस चेंज होने पे कहाँ भागेंगे सब्सटीट्यूट पे, और जिसके सब्सटीट्यूट ही बहुत कम होंगे तो उनके पास ऑप्शन ही नहीं होगा, तो प्राइस चेंज होने पे ज्यादा इतना जाएंगे नहीं, तो उनकी इलास्टिसिटी कंपेरेटिवली कम होगी। तो अगर नाइकी शूज की इलास्टिसिटी ज्यादा है as compare to basketball shoes, which clearly says कि Nike shoes has more substitute than basketball shoes. तो ये थे आपके 20 क्वेश्चन जो मैंने आप लोग को बोला था कि करवाऊंगा। And I hope you like the video, and if you like the video please comment on the video, you technically like the video. And ऐसे ही हम अब एक नए कंसेप्ट के साथ आपको नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। Till then do practice all the concept so that class में मजा आए, ठीक है। चलो तो bye bye, take care and do practice.